Hello friends, welcome back to YouTube channel of TEAMS4WIN. आज हम प्रीव्यू करने वाले हैं वेस्ट इंडीज़ वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का third T twenty international match, जो कि यहाँ पर same stadium Daren Sammy national cricket stadium में खेला जाने वाला है। क्या कुछ दोनों टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स लाइनअप्स रहने वाले हैं, आज हम उस बारे में डिस्कस करने वाले इसी वीडियो में। साथ ही साथ इन डेप्थ एनालिसिस करने वाले हम लोग ईच प्लेयर के बारे में और कौन सा न्यू प्लेयर प्लेइंग इलेवन में जगह बना सकता है और उसका क्या रोल रहने वाला है, उस बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। अभी अगर हम करंट सिनेरियो के बारे में बात करें तो वेस्ट इंडीज़ ने यहाँ पर दो मैचेस जीत चुके हैं जो अभी तक हुए हैं और ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पर एक भी नहीं जीता है। सो ऑस्ट्रेलिया की टीम अभी थोड़ी सी यहाँ पर चेंजेस ज़रूर करेगी मुझे लगता है। और मिचेल स्टार्क का जो कल रोल रहने वाला है वो मुझे लगता है कि वो अच्छा खासा रहने वाला है, क्योंकि मिचेल स्टार्क का हम लोगों ने बहुत बार देखा है और उन्होंने ये सीरीज़ स्टार्ट होने के पहले ही बताया था कि लास्ट के उन्होंने कुछ एक से दो ईयर या दो से तीन साल में सिर्फ अभी तक चार से पाँच ही टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेले थे फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं इतने टाइम बाद अगर कोई बंदा खेल रहा है तो ऑफकोर्स उसका रिदम वगैरह सब कुछ ख़राब हो जाता है। तो मैं आपको एक रिकमेंड करूँगा कि मिचेल स्टार्क को आपको ज़रूर आपके एस एल टीम में रखना फ्रेंड्स। कल मुझे लगता है एक या एक से ज़्यादा प्लस विकेट्स निकालने की फुल संभावना मुझे नज़र आ रही है मिचेल स्टार्क से। बड़ा प्लेयर है, बड़ा नाम है, ज़रूर कुछ ना कुछ करेगा। और वो बंदा ऐसा जैसे जैसे मैचेस बढ़ती जाती है, जैसे जैसे सीरीज़ आगे बढ़ता रहता है, उसका परफॉर्मेंस हमेशा से ही सुधरता हुआ हमें नज़र आ रहा है। ऐसा स्टार्ट्स ही नहीं, ऐसा हमारा खुद का मतलब हम लोगों ने खुद ने देखा भी है फ्रेंड्स। सो एक मिचेल स्टार्क एक की प्लेयर रहने वाला है जिसको लोग ड्रॉप करके आ सकते हैं, तो उसे हमें बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है एस एल की टीम में। ये एक टिप है मेरी। तो चलिए अभी हम मैच डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। मैच डिटेल्स के बारे में अगर हम बात करें तो third T twenty international match है यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का। वेन्यू वही है Daren Sammy national cricket stadium, यहाँ पर ही हुआ था मैच सेंट लूसिया में। पहले के दो टी ट्वेंटी भी यहाँ पर ही खेले गए थे। डेट एंड टाइम के बारे में बात करूँ तो एलेवेंथ जुलाई, ये सॉरी माफ़ कीजिएगा ये अपडेट नहीं किया मैंने इसलिए, थर्टीन्थ जुलाई पाँच A M Indian standard time से खेला जाने वाला है फ्रेंड्स। और लोकल टाइम के बारे में बात करें तो सेवन थर्टी पी एम उनका लोकल टाइम रहने वाला है। पिच रिपोर्ट के बारे में बात करूँ तो अभी जो पिच है फ्रेंड्स वो हमें बड़ा पे मतलब अच्छी बैटिंग पैराडाइज वाला पिच नज़र आ रहा था, जो कि हम लोगों ने वेस्ट इंडीज़ की टीम को भी देखा जहाँ पर उन्होंने वन नाइन्टी फोर रन स्कोर किए, वन नाइन्टी फोर या वन नाइन्टी सिक्स कुछ तो भी लास्ट मैच है, और वो इस ग्राउंड का हाईएस्ट स्कोर बन गया टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में। तो आप देख सकते हो कैसा ज़ोरदार परफॉर्मेंस जाता है वेस्ट इंडीज़ में। मैंने बताया था आपको कि ये जो मतलब सेकंड वीडियो में कि ये जो मैच होने वाला है वो हाई स्कोरिंग होने वाला है। हालांकि यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की टीम ही थोड़ी सी वीक नज़र आ रही है तो वो इतना अच्छा नहीं स्कोर पर कर पा रही है, लेकिन वेस्ट इंडीज़ की टीम अच्छा खासा खेल रही है इस मैदान पर। पिच रिपोर्ट के बारे में बात करें तो डेरेन सैमी का ये हमेशा से बैटिंग पैराडाइज पिच रहा है, बैट्समैन को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। बॉलर्स थोड़े से यहाँ पर फेल होते हुए नज़र ज़रूर आते हैं, लेकिन जैसे जैसे गेम आगे बढ़ेगा और हमें एक हाई स्कोरिंग मैच देखने मिलेगा और जैसे सेकंड इनिंग आएगी वहाँ पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि स्पिनर्स को थोड़ा सी हेल्प मिल सके। सो ये एक हमें ध्यान देना है, हर एक मैच में ऐसे ही होता है, जैसे सेकेंड इनिंग आती है स्पिनर्स को हेल्प मिलना स्टार्ट हो जाता है फ्रेंड्स।
सो वेदर रिपोर्ट के बारे में अगर मैं बात करूँ तो वेदर कम्प्लीटली फुल मैच देखने को मिलेगा, एकदम क्लियर है वेदर, कोई दिक्कत वाली बात तो नज़र नहीं आ रही है। टी ट्वेंटी स्टार्ट्स के बारे में बात करूँ तो अभी तक यहाँ पर चौदह इंटरनेशनल मैचेस खेले गए, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट ने छः जीता है, लास्ट वाला भी काउंटेड है, और बैटिंग सेकंड ने आठ जीते हैं। तो अगर फ़िलहाल के लिए देखें तो चेज़ ही यहाँ पर अच्छा हो रहा है, लेकिन ये सीरीज़ में ऐसा कुछ रहा नहीं है फ़िलहाल के लिए, टाई एक भी नहीं हुआ है। एवरेज फर्स्ट बैटिंग स्कोर यहाँ पर 154 का आ रहा है, क्यों आ रहा है क्योंकि यहाँ पर लास्ट का टू लास्ट मैच थोड़ा सा लो स्कोरिंग हुआ था और फिलहाल रिसेंट मैचेस थोड़े से लो स्कोरिंग रहे इसीलिए। हाईएस्ट स्कोर वेस्ट इंडीज़ का ये लास्ट मैच में 196 का था और लोएस्ट भी वेस्ट इंडीज़ का ही 105 पे 10 ये पहले खेला गया था। स्कोरिंग पैटर्न के बारे में अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं 150 पाँच बार बना है यहाँ पर। स्कोर बिटवीन 150 टू 169 चार बार बना है। स्कोर बिटवीन 170 टू 189 दो बार बना है और एवरेज स्कोर अबाव 190 दो बार बना है। तो आप देख सकते हैं डिसेंट हमें स्कोरिंग पैटर्न देखने मिल रहा है और हम एक्सपेक्ट करेंगे कि ये मैच में हमें वापस 170 प्लस वाला ही इनिंग्स देखने को मिले। सो प्रोबेबल इलेवन के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं इवान लुइस, लेंडन सिमंस, वापस इवान लुइस को मुझे लगता है लाया जाएगा। ये फ्लैच एंड्रू फ्लेचर को लास्ट मैच में मैंने बताया था कि आने के फुल चांसेस है और आएंगे तो लेंडन सिमंस है इसके बदले ही आएंगे और इवान लुइस के बदले आए थे, तो हो सकता है फ्लेचर ही कंटिन्यू कर सके, लेकिन मुझे चांसेस तो कम नज़र आ रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जो इवान लुइस है ये मुझे परमानेंट एक ऐसा लग रहा है कि परमानेंट टी ट्वेंटी तक ये दोनों ही ओपन करेंगे, तो मुझे नहीं लगता ज़्यादा टाइम वो कुछ एक्सपेरिमेंट्स करेंगे फ्लेचर को लाके, बट हाँ फ्लेचर को बैकअप के लिए ज़रूर रखा है, सो इसलिए एक आध दो मैच खेला सकते हैं, वरना ये दोनों ही मुझे नज़र आ रहा है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी ये दोनों ही ओपन करने वाले हैं। वन डाउन पे आएंगे Chris Gayle, Shimron Hetmyer. Last match में हेटमार के बारे में मैंने बताया था, बंदा बहुत जोरदार और ढासू है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है आज के इस मैच में। मैंने बताया था अपने लास्ट मैच में, आप झूठ लगता है तो आप जाके ज़रूर देख सकते हैं। हम लोग जो जो प्रिडिक्शन किए थे लास्ट मैच में बिल्कुल ही सही हुई थी। वीडियो जिसने पूरी देखी थी उनका अच्छे रैंक्स भी आए जेल में और फोर मेंबर सिक्स मेंबर तक उन्होंने स्वीप भी किया। सारे प्रूफ हम लोगों ने Telegram Channel पे दे दिए। अगर आपने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो आप बहुत बड़े लॉस में हो फिर, क्योंकि वहाँ पर हम लोग डेली दस में से आठ से सात क्लीन स्वीप कर रहे हैं और उसका लिंक हम लोगों ने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है Telegram Channel का। देन आएंगे निकोलस पूरन, कैरन पोलार्ड की वापसी, Andre Russell, Fabian Allen. Fabian Allen की टीम यानी वेस्ट इंडीज़ अगर फर्स्ट बॉलिंग करती है तो is the most important player from this side, क्योंकि इसे फर्स्ट बॉलिंग करना ज़्यादा अच्छा लगता है। ड्वेन ब्रावो, ओबेड मैकॉय और फिडल एडवर्ड्स। तो ये कुछ प्रोबेबल इलेवन हमें नज़र आ रही है। इनके पास बॉलिंग के इतने सारे विकल्प है कि भाई सब कोई भी बॉलिंग कर देगा।
यहाँ पर सिर्फ अगर हम देखें तो शिमरन हेटमायर निकोलस पूरन को छोड़ के सब बॉलिंग करते हैं, इवान लुइस भी कर चुके हैं बॉलिंग। ऑस्ट्रेलिया की टीम के बारे में बात करें तो एरन फिंच, मैथ्यू वेड, ये मुझे नज़र आ रहा है। फिंच का बल्ला खामोश है और मुझे लगता है ये मैच में खामोश हो सकता है क्योंकि इनका रिकॉर्ड ही कुछ ऐसा है, आगे सब कुछ पता चलेगा आपको। मैथ्यू वेड, मिचेल मार्श यहाँ पर बहुत ही प्रभावित किया है यहाँ पर सबको। एलेक्स कैरी को यहाँ पर अभी चांस देखने को मिल सकता है। जो चेंज के बारे में बोल रहा था मैं वो ये है कि एलेक्स कैरी को यहाँ पर खेलने का मौका मिल सकता है। Moises Henriques, Dan Christian, Mitchell Starc, Riley Meredith, Josh Hazlewood, Ashton Agar, Adam Zampa. यहाँ पर मुझे लगता है जॉश फिलिपी को बाहर जाना होगा और एलेक्स कैरी को अंदर लाया जाएगा। दोनों ही प्रॉपर विकेट कीपर के इसमें ही रूप में, उन दोनों में ही रिप्लेसमेंट होगा ऐसा मुझे लगता है। क्योंकि जॉश फिलिपी जो है ये ओपनर के तौर पे अच्छा लगता है और इसका ओपनर में रिकॉर्ड अच्छे है, one down two down batting भाई सबको जमता नहीं है और ऊपर से टू डाउन भेज रहे इसको। सो ये एक खतरनाक मूव है यहाँ पर। सो मुझे भी अच्छा नहीं लगा और ना ही जस्टिन लैंगर को और ऑस्ट्रेलिया को अच्छा लगा होगा। हेड टू हेड के बारे में बात करें तो ओवरऑल इन दोनों ने तेरह मैचेस के लिए आठ वेस्ट इंडीज़ ने जीते, पाँच ऑस्ट्रेलिया ने जीते। तो आप देख सकते हैं वेस्ट इंडीज़ का पकड़ा भारी है। वेस्ट इंडीज़ का fifty eight point five four का विनिंग रेशियो है परसेंटेज ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। वही अगर वेस्ट इंडीज़ वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बात करें वेन्यू वेस्ट इंडीज़ में तो ओवरऑल छः हुए, चार वेस्ट इंडीज़ ने जीते हैं, दो ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं। अब अगर इस सीरीज़ के पहले बात करूँ तो यहाँ पर चार ही मैचेस हुए थे इन दोनों में, दो ऑस्ट्रेलिया ने जीते थे, दो वेस्ट इंडीज़ ने जीते थे। लेकिन जैसे जैसे सीरीज़ आगे बढ़ता गया हमें पता चलता गया कि वेस्ट इंडीज़ का पगड़ा भारी है इनके मैदान में। वेस्ट इंडीज़ के टी ट्वेंटी के बारे में बात करें since world cup T world cup के बारे में 2016 के बाद तो टोटल 60 मैचेस के लिए 22 जीते, 34 हारे, जीरो टाई, चार नो रिजल्ट। अब ये जो हारने का आपको जो रेशियो दिख रहा है ज़्यादा दिख रहा है, क्यों दिख रहा है? क्योंकि ये जो वेस्ट इंडीज़ है ये ये क्या करते हैं, जैसे वर्ल्ड कप आता है अपनी नंबर वन टीम को उतार देते हैं वर्ल्ड कप में और वर्ल्ड कप के पहले, और जैसे वर्ल्ड कप हो जाएगा आपको वापस देखने मिलेगा कि न्यू प्लेयर जैसे कि शाई होप वगैरह इन लोगों को वापस चांस मिल रहा है। अब शाई होप तो है नहीं टी ट्वेंटी प्लेयर, लेकिन फिर भी उन्हें चांस मिलेगा। ऐसे ही सब प्लेयर्स को वापस ये लोग चांस देते हैं। और देन ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात करूँ 2016 वर्ल्ड कप के बाद टी ट्वेंटी में तो 40 खेले, सत्ताईस जीते, इक्कीस हारे हैं, जीरो टाई और दो बार नो रिजल्ट रहा है। अभी बात करते हैं प्लेयर टी ट्वेंटी स्टैट्स के बारे में। एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कोई भी वीडियो के लिए, इसके ऊपर से आपकी टीम बनती है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल भी मिस नहीं करना। यूनिवर्सल बॉस का नाम पहले रखूँगा क्रिस गेल। ओवरऑल 67 मैचेस के लिए one seven two nine run है, एक सौ सत्रह सत्रह का हाई स्कोर है, तेरह पचास दो अर्धशतक दो शतक जड़ चुके हैं, एक सौ चालीस का स्ट्राइक रेट, 29.8 का एवरेज है। अब ये जो बंदा है ना फ्रेंड्स, ये पिछले एक साल से बहुत इनकन्सिस्टेंट रहा है, प्लस फॉर्म भी वैसे दिख नहीं रहा है, बहुत टाइम हो गया खामोश रहा, यूनिवर्सल बॉस है।
इनके ऊपर बहुत सारे सवाल भी उठ रहे हैं, तो कल के मैच में हो सकता है ये बंदा परफॉर्म कर जाए। Four member six member league में वाइस कैप्टनसी के लिए नंबर वन चॉइस बन जाता है ये। Evin Lewis overall forty one matches, one one six seven run, one twenty five का हाई स्कोर, थर्टी टू पॉइंट वन का एवरेज, वन फिफ्टी सेवन का स्ट्राइक रेट, सात पचास दो शतक जड़ चुका है। मिनी क्रिस गेल बुलाते हैं इसको, कुछ कारण है, ये कारण है इसलिए मिनी क्रिस गेल बुलाते हैं इसको। बहुत बार आ, हम लोगों ने देखा अगर एक कंजी मतलब कंटिन्यूस मैचेस खेलता है तो ज़्यादा बार ऐसे खामोश नहीं रहता है, एक मैच में फ्लॉप हो जाता है तो दूसरे मैच में कुछ ना कुछ करके ही जाता है, लेकिन सेकंड मैच में चांस नहीं मिला, अगर इस मैच में चांस मिलता है तो मैं इनसे ज़रूर एक्सपेक्ट करूँगा कि पच्चीस तीस रन से ज़्यादा बनाए। लैंडन सिमंस बड़े टीम्स के सामने परफॉर्म करना इसे स्टार्टिंग से पसंद है। सिक्सटी टू मैचेस में one three nine one run से नाइन्टी वन का हाई स्कोर है, छब्बीस का एवरेज है, वन ट्वेंटी फोर का स्ट्राइक रेट है, आठ पचास है। निकोलस पूरन के बारे में बात करें तो ओवरऑल थर्टी फोर मैचेस इन्होंने खेले, फोर एटी वन का रन स्कोर किए हैं, फिफ्टी एट का हाई स्कोर है, अठारह का एवरेज है, वन ट्वेंटी टू का स्ट्राइक रेट है। अब वेस्ट इंडीज़ की टीम इनके ऊपर ज़्यादा भरोसा कर रही है, इन्हें ऊपर प्रमोशन दिया जा रहा है कीरन पोलार्ड से भी, लेकिन फिर भी फ्लॉप होता जा रहा है। तो ये जिस दिन चलेगा ना बंदा, ये एवरेज वगैरह सब जान दो, सब भाड़ में जाएगा। जिस दिन चलेगा ना बहुत मारेगा, बहुत मारेगा। और शिमरॉन हेटमायर थर्टी वन मैचेस में पाँच सौ सत्रह रन, हंड्रेड का स्ट्राइक रेट, पच्चीस का एवरेज, वन वन सिक्स का स्ट्राइक रेट। अब फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्यों नहीं कर रहे हो भाई, कर दो, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है हमको। प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट में बताइए हमको कि आपको क्या लगता है क्या चेंजेस होने वाले हैं दोनों ही टीम से, और Telegram Channel पर जुड़ जाइए हमारे साथ, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है इन सबसे। देन फ्रेंड्स बात करते हैं कीरन पोलार्ड के बारे में, तो 68 मैचेस इन्होंने खेले हैं, कप्तानी करने वाले हैं, वन थ्री टू जीरो रन से, सेवेंटी फाइव का हाई स्कोर है, बीस का एवरेज है, वन थर्टी एट का स्ट्राइक रेट है। आप देख सकते हो जोरदार प्लेयर है, छः पचास और थर्टी एट विकेट्स अभी तक इसने चटका दिए है इंटरनेशनल में। Andre Russell no description no information, कुछ बताने की गरज नहीं है बंदे के बारे में, कुछ ना कुछ तो करके देगा। Safest captain vice captain option है। फिफ्टी थ्री मैचेस, छः सौ दो रन, फोर्टी सेवन का हाई स्कोर, वन फिफ्टी टू का स्ट्राइक रेट, थर्टी विकेट्स और नाइन की इकोनॉमी है। ड्वेन ब्रावो के बारे में बात करूँ तो सिक्सटी सेवन मैचेस इन्होंने खेला है, one one six seven run score किया, एक सौ पंद्रह का स्ट्राइक रेट, सिक्सटी सिक्स का हाई स्कोर, वन ट्वेंटी फोर का एवरेज, चार पचास, सेवेंटी वन विकेट्स इन्होंने भी चटकाया है। जेसन होल्डर के बारे में बात करूँ, सत्रह मैचेस में one ninety six run, twenty nine का हाई स्कोर, अठारह विकेट। फेबियन एलन के बारे में बात करूँ, उन्नीस पच्चीस में दो सौ बारह रन, थर्टी का हाई स्कोर, वन थर्टी का स्ट्राइक रेट, सोलह wicket. Sheldon Cottrell thirty one matches में thirty nine wickets, Fidel Edwards twenty nine matches में सत्रह विकेट, ओबे मैको नौ मैच में तेरह विकेट। तो आप देख सकते हो फिडल एडवर्ड्स को ज़्यादा यहाँ पर ओवर्स नहीं दी जा रही है, यहाँ तक कि ड्वेन ब्रावो के भी ओवर्स यहाँ पर थोड़े से स्प्लिट होते हुए नजर आ रहे हैं। अब लास्ट मैच में ब्रावो को ऊपर भेज देगा, जोरदार रन्स कर दिए इसने, और ये इसको पसंद है ऑस्ट्रेलिया के सामने रन्स करना भी, अच्छा प्लेयर है, इसे चांस मिलेगा ना वापस तो आप उसे कुछ आपको करके देगा।
ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात करूँ तो आयरन फिंच ओवरऑल के बारे में तो आयरन फिंच ने सेवेंटी टू मैचेस खेले हैं, two three four six run है। देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है, बहुत टाइम से इंटरनेशनल क्रिकेट खेला है T twenty. Thirty eight point five का एवरेज है, वन फिफ्टी टू का स्ट्राइक रेट है। मैथ्यू वेड के बारे में बात करूँ, थर्टी एट मैचेस में पाँच फाइव ट्वेंटी एट रन है, इक्कीस का एवरेज है, वन ट्वेंटी सिक्स का strike rate. Mitchell Marsh one of the most important player, इक्कीस मैचेस में थ्री सेवेंटी सिक्स रन, इक्कीस का एवरेज, एक सौ सोलह का स्ट्राइक रेट, नौ विकेट है। बिग बैश में जोरदार परफॉर्मेंस देता है और अब ऑस्ट्रेलिया के लिए भी बहुत ही जोरदार परफॉर्मेंस ये बंदा निकाल के दे रहा है। जॉर्ज फिलिपी ओवरऑल छः मैचेस में एक सौ छः रन, सत्रह का एवरेज, एक सौ सोलह का स्ट्राइक रेट। एलेक्स कैरी तीस मैच में वन सेवेंटी सिक्स रन, बारह का एवरेज। मोइजेस हेनरिक्यूज अगर फर्स्ट बैटिंग करती है ऑस्ट्रेलिया की टीम यहाँ पर तो इसे हमको ज़रूर ट्राई करना चाहिए एक से दो टीम में। और जीएल के और एसएल में भी अगर आप रिस्क लेना चाहे चार से छः मेंबर में तो आप इसे ज़रूर ले सकते हैं। लास्ट मैच में हम लोगों ने जैसे हरमनप्रीत कौर को लिया था जीएल में, वैसे हमें इनके ऊपर ज़रूर लेना चाहिए। एश्टन एगर थर्टी थ्री मैच में थर्टी एट विकेट्स है, थोड़ी सी बैटिंग करना भी जानता है बंदा, लेकिन जब जब आप इसको ड्रॉप करोगे ना तब तक ये विकेट लेगा, तो इस बंदे को सेफेस्ट रहने के लिए ड्रॉप मत कीजिएगा। मेरे साथ तो ऐसे ही होता है, जिस दिन इसको ड्रॉप करता हूँ तो एक से दो विकेट ले जाता है, और जिस दिन लेता हूँ इसको कभी विकेट नहीं लिया इसने। डैन क्रिश्चियन के बारे में बात करें तो सत्रह मैच में सत्ताईस रन, सिक्सटी एट का एवरेज, नाइन्टी सिक्स पॉइंट फोर का स्ट्राइक रेट, ग्यारह wickets. Mitchell Starc thirty six match में फोर्टी सेवन विकेट्स, उन्नीस का एवरेज है, सिक्स पॉइंट फाइव की इकोनॉमी। अब इसके बारे में मैंने वीडियो के स्टार्ट में ही बता दिया था आपको कि बड़ा बंदा है, जैसे जैसे मैचेस आगे बढ़ेगा, मैचेस खेलेगा, वैसे वैसे इसकी परफॉर्मेंस इंप्रूव होते हुए हमें नजर आएगी। अब कल के मैच में आप भले एक विकेट इनसे एक्सपेक्ट कर लीजिए, दो विकेट एक्सपेक्ट कर लीजिए, कुछ ना कुछ तो आपको एक्सपेक्ट करना ही पड़ेगा, ऐसा मेरा मानना है। बाद में प्रेडिक्शन है बस मेरा, कुछ भी हो सकता है। रिली मेरेडिथ तीन मैच में चार विकेट, हेजलवुड दस मैच में बारह wicket, Adam Zampa forty two match में फोर्टी थ्री विकेट। जैम्पा यहाँ पर फेल होते हुए नजर आ रहा है, ये भी कुछ कर सकता है। ऑस्ट्रेलिया की टीम अगर यहाँ पर सेकंड बॉलिंग करती है तो ज़रूर इंपॉर्टेंट प्लेयर ये और अगर दोनों एक साथ बन जाएंगे। हेड टू हेड के बारे में बात करें तो ओवरऑल क्रिस गेल ने आठ इनिंग्स खेले हैं, तीन सौ रन स्कोर के लगभग, फोर्टी टू का एवरेज देता है बंदा, हाई स्कोर एटी एट का, फिफ्टी एट चार। ड्वेन ब्रावो आठ इनिंग्स में one seventy nine run, twenty nine का एवरेज, थर्टी सेवन का हाई स्कोर, जीरो पचास। ब्रावो का आप देखोगे ना बहुत जोरदार है। ये जो स्टार्ट बता रहा हूँ फिलहाल बैटिंग की स्टार्ट है फ्रेंड्स, बॉलिंग का आगे बताऊंगा। फ्रेंड्स तीन इनिंग में चौबीस रन, मैथ्यू वेड तीन इनिंग में फोर्टी एट रन, कैरन पोलार्ड आठ इनिंग में वन फिफ्टी नाइन रन, बाईस का एवरेज, हाई स्कोर फिफ्टी फोर का, एक पचास। लैंडन सिमंस दो इनिंग्स में thirty one run. Head to head stats के बारे में बात करूँ बॉलिंग के तो कैरन पोलार्ड सात इनिंग में सात विकेट्स है, सेवन पॉइंट थ्री की इकोनॉमी है। ड्वेन ब्रावो नौ मैच में नौ, नौ इनिंग में नौ विकेट। आप देख सकते हैं ड्वेन ब्रावो का नाम दोनों जगह है, बैटिंग में भी बॉलिंग में भी इंपॉर्टेंट है। लास्ट मैच में हम लोगों ने देख लिया था कैसा करता है ये बंदा, रन्स भी मार दिया था ऊपर आके।
सो वापस कुछ कर सकती है वेस्ट इंडीज़ की मैनेजमेंट इन ऊपर लाके। फिडल एडवर्ड्स एक पाँच इनिंग में छः विकेट है, चौदह का एवरेज। मिचेल स्टार्क चार इनिंग में छः विकेट, चौबीस का एवरेज। जॉश हेजलवुड तीन इनिंग में पाँच विकेट, छत्तीस का एवरेज। कैप्टन वाइस कैप्टनसी आप देख सकते हैं, सेफेस्ट फिंच रह सकते हैं रसल और Lewis. Risky captain vice captain option Pollard, Agar और ओपे मैकॉय। ये कुछ है रिस्की और सेफ पे। आशा करता हूँ हमारा आपको प्रीव्यू इन्फॉर्मेशन सब कुछ पसंद आया। अगर आपने अभी तक एक लाइक ज़रूर कर दिया होगा, नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। Telegram Channel को अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। फ्रेंड्स बात करते हैं हमारी टीम के बारे में, Dream11 टीम के बारे में। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं ये कुछ हमारी Dream11 की टीम बनी है। विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने लिया मैथ्यू वेड को, अगर आप चाहे तो निकोलस पूरन को ज़रूर एक ट्राई दे सकते हो फिर से। बैटिंग सेक्शन से लिया Chris Gayle, Lendl Simmons, Aaron Finch और शिमरॉन हेटमायर को। ऑलराउंडर सेक्शन से आंद्रे रसल, मिचेल मार्श और ड्वेन ब्रावो को लिया। बॉलर सेक्शन से आप देख सकते हैं वापस मैंने बैक किया मिचेल स्टार्क को, जॉश हेजलवुड को और शेल्डन कॉटरेल को। तो आप जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर मैं आपको और एक की मोमेंट या की एक टिप दे देता हूँ कि अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम सेकंड बॉलिंग करती है ना फ्रेंड्स, तो हेजलवुड के बदले आप एक बार जैम्पा को ज़रूर ट्राई कर सकते हो आपकी टीम्स में, क्योंकि जैम्पा सेकंड बॉलिंग करेगा, अभी तक चला नहीं है, हो सकता है चलेगा। मैं मिचेल स्टार्क को तो बिल्कुल भी कुछ नहीं करूँगा, स्टार्क तो मेरी टीम में रहने वाला है, कुछ भी कर लीजिए, फर्स्ट बैटिंग बॉलिंग जो करना है कर लो आप। ऑस्ट्रेलिया मैं स्टार्क को रखूँगा आपकी टीम में। कैप्टन से आप देख सकते हो रसल को दी है, वाइस कैप्टन से मार्श को दी है। अगर मैं ब्रावो की टीम यानी वेस्ट इंडीज़ फर्स्ट बॉलिंग करती है तो मैं ब्रावो को एक बार वाइस कैप्टनशिप दूंगा। लोग इसे दस परसेंट सिलेक्शन है, मतलब लगभग बहुत से लोग इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हैं, सो ये भी कुछ हो सकता है। फिलहाल के लिए आप देख सकते हैं मैंने सेफेस्ट आंद्रे रसल को दी है कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी दी है मिचेल मार्श को। सो ये कुछ हमारी Dream11 की टीम बनी है। अगर आपको पसंद आया होगा हमारा वीडियो तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और Telegram Channel पर ज्वाइन हो जाइए इस मैच की फाइनल टीम के लिए। बिल्कुल ही पाँच से दस मिनट पहले आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पे, अलार्म लगा के सोना है आपको और हम लोग एकदम बूम बाम करने वाले हैं इस मैच में। सो Telegram Channel पे इसकी फाइनल टीम आने वाली है। All the best for this match and have a nice day.